नमस्कार आप देख रहे हैं देश रोजाना और चलिए फटाफट से बता देते हैं आपको हर्याना की दस बड़ी खबरें इस साल हम पच्चतरवा स्वतंकरता दिवस मनाएंगे इसलिए इस बार पूरा देश आजादी का अमृत महुत्सप बना रहा है जिसे यादगार बनाने के लिए हर घर तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है इसी को देखते हुए हर्याना सरकार भी सभी राशन डिपो पर तिरंगा मुहया करा रही है जिसकी कीमत मुख्यालय की तरफ से 20 रुपे टै की गई है रोतक की गाउं माइना के एक किसान परिवार में जन्मे बॉक्सर अमित पंगाल आज कॉमन वेल्थ गेम्स 2022 में अपना पहला मुकाबला खेलने जा रहे हैं जो की वानु आटू देश के बॉक्सर नामरी बेरी से होगा अमित पहले भी कई अंतराष्ट प्रतियोगिताओं में देश को मैडल दिला चुके हैं इसले इस बार भी देश को उनसे गोल्ड की आस है हर्याना की विधायकों को रंगदारी और जान से मारने की धमकी देने के मामले में हर्याना एस्टी अब दौरा बड़ी कारवाई करते हुए छे लोगों को गिरफतार किया गया है लगबग 15 दिन चले इस ऑपरेशन में कई बातें सामने आई हैं जिन मुबाइल नमबर से धमकी भरे कॉल्स किये जा रहे थे उनके पाकिस्तान से ऑपरेट किये जाने का भी खुलासा हुआ है पानिपत में एक होटल में रेप कर वीडियो बना कर ब्लैक मेलिंग करने का एक और मामला सामने आया है महिला जीन जिले के सफीदो इलाके की रहने वाली बताई जा रही है महिला का आरोप है कि बदमाशों ने उसके साथ दुशकर्म किया फिर अश्रील वीडियो भी बनाया कुछ दस्तावेजों की धोका धड़ी की बात भी सामने आई है आरोपितों पर केस दर्ज कर जाँच शुरू कर दी गई है खरयाणा के परवयन मंत्री मूलचंद शरमा ने एक कारेकरम के दौरान कहा कि विकास के लिए ऋबी वर्गों को साथ लेना होगा रवीवार को परशुराम जन कल्यान समिती मेंуем कारेकरम के दौरान उनहों ने बात जाई उन्होंने भगवान पशुराम की प्रतिमा का अनावरन किया और समिती को 11 लाख रुपए अनुदान की राशी की खोशना की चाइनीज माजे की बिक्री पर बैन के बाद भी धडले से ये बेचा जा रहा है और इस्तेमाल किया जा रहा है डीसी ने भी दो दिन पहले धारा 144 लगाते हुए चाइनीज माजे की बिक्री करने वालों पर कारेवाई की आदेश दिये पुलिस छापे मारी कर तमाम माज़ा बरामत भी कर रही है फिर भी कल तीज के मौके पर चाइनीज माजे की चपेट में आकर बाइक और स्कूटी पर जाते हुए तीन लोग घायल हो गई बताय जा रहा है कि माजे की तेज रगड से बाइक सवार युग को की गर्दन पर गहरे खा हुए जिसके बाद उन्हें इलाज के लिए जाना पड़ा हर्याना सरकार बैंकों से लोन दिलाने के लिए सिविल स्कूर्स मॉडल अपनाएगी जिसके तहत लोगों को बैंकों से रिंड लेने की सुबधा मोहया करवाने के लिए स्टिस्टम तैयार किया जाएगा चंदीगड में रविवार को मुख्यमंत्री मनुहरलाल खटर ने सुशासन सहयोगियों के छटे बैंच को संबोधित करते हुए ये बात कही जजजर में दहेज पृताणना से पीडित महिला ने खुदकुशी कर ली है मामला गाउंबागपुर का बताए जा रहा है जहां ज्योति नाम की महिला ने खांसी लगाकर अपनी चांदे दी लगातार ससुरालवाले दहेज के लिए मांग कर रहे थी ज्योतिम के दो बेटिया है मृत्का के परिवार की शिकायत पर सस्राल वालों के खिलाब दहेज का मामला दर्ज कर लिया गया है आम आदमी तो छोड़िये सरकारी विभाग भी टेक्स समय पर नहीं चुकाते जी हाँ हर्याना के सरकारी विभागों पर प्रॉपर्टी टेक्स का करीब 20 करोड रुपए पकाया है तमाम नोटिस भेजने के बाद भी टेक्स जमान न होने पर अब स्थानिय शहरी निकाय मुख्याले से 100% वसूली का फर्मान जारी कर दिया गया है STF ने लाकों की हिरोईन के साथ दो लोगों को गरफतार किया है जो दिल्ली के उत्तम नगर से पंजाब जा रहे थे ये गरफतारी रोहतक के प्रेम नगर चौक के पास हुई है इस दोरान पुलिस में आरोपियों की तलाशी के वक्त 317 ग्राम हेरोईन बरामत किया है दोनों आरोपियों को और अविवार को ही अदालप ने पेश किया गया जिसके बाद रिमांट पर भेज दिया गया है कि तो यह थी हर्याना की दस बड़ी खबरें फिर होंगे हाजिर कुछ नया कुछ खास लेकर देखते रहें देश रोजाना हमारे साथ जूड़ी रहने के लिए देखते रहें देश रोजाना का यूट्यूब चानल सब्सक्राइब कीजिए साथ ही देश रोजाना की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन क्या क्या देखते उुड़ी देखते रहें देखते रहें देखते हैं